नमस्कार, कैसे हैं आप? सोनिया गांधी की राहुल रिफॉर्म परियोजना जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक 3000 किलोमीटर से ज्यादा के लिए चली, उसके परिणाम 2023 में ही आ जाएंगे। 2024 के लिए राहुल रिफॉर्म परियोजना क्या 2023 में कांग्रेस की पूरी तरह से समाप्ति का जयघोष हो जाएगा? rahul gandhi सितंबर में कन्याकुमारी से निकले भारत जोड़ो अभियान के लिए, लेकिन जिन जिन राज्यों से राहुल की यह यात्रा निकली उन राज्यों की यदि आप पहचान करेंगे, वो तमिलनाडु, कन्याकुमारी से केरल होते हुए कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, delhi, यूपी, हरियाणा, पंजाब होकर के जम्मू और कश्मीर पहुंच गई। अब कश्मीर के 30 जनवरी को उनकी यात्रा की समाप्ति में 21 राजनीतिक दलों को निमंत्रण दिया गया। ये 30 जनवरी को उनके इस निमंत्रण में कौन आते हैं, इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण ये कि 2023 में जिन राज्यों का चुनाव होना है उन राज्यों में ज्यादातर कांग्रेस की सरकार है और वही मात्र राज्य हैं जिनमें कांग्रेस की सरकार है। ये ज्यादातर तो थोड़ा सा उस भाव को बढ़ाने के लिए है। सोचिए, जिस देश में कांग्रेस की का एक छत्र राज्य सत्ता था, उस देश में अब कांग्रेस सिर्फ छत्तीसगढ़ और राजस्थान में अपनी सरकार जमा पाई है। हाल के दिनों में पंजाब में उसकी सरकार चली गई, हिमाचल में कैसे आ गई वो चौंक गए। यही कारण है कि राहुल की यह यात्रा हिमाचल प्रदेश को भी अछूत कर छोड़ गई। जिन जिन राज्यों में उन्हें कोई उम्मीद नहीं है उन राज्यों को तो राहुल ने टच ही नहीं किया, या फिर टच किया तो Uttar Pradesh जैसे राज्य में मुस्लिम बहुल इलाके से वो चुपचाप निकल लिए, जिस राज्य के पास 80 सांसद देने की क्षमता है। वो उनकी यात्रा गुजरात गई ही नहीं।
अब दक्षिण में जिन राज्यों में वो गए उन राज्यों से कांग्रेस को उम्मीद बंधी, इसीलिए केरल के मुख्य वामपंथी मुख्यमंत्री ने राहुल के खिलाफ मुहिम चला दिया। उस केरल के मुख्यमंत्री ने कहा कि राहुल bjp से लड़ रहे हैं या हम सबसे। पी विजयन ने उस दौर में कई सारे ट्वीट करके राहुल पर लगातार हमला किए। कर्नाटक में कांग्रेस विपक्ष में है और उसे उम्मीद है, इसलिए कर्नाटक में वो यात्रा होते हुए, महाराष्ट्र होते हुए, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। लेकिन इन राज्यों के हालात यदि देखेंगे, इन राज्यों में कांग्रेस के लिए जिस छत्तीसगढ़ में चुनाव है उस छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल और टी एस सिंह देव के बीच जो लड़ाई है वो 2023 में अंतिम परिणाम तक आ जाना है। भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं, लेकिन चुनाव टी एस सिंह देव की अगुवाई में लड़ी गई थी, क्योंकि माल भूपेश बघेल का खर्चा था। आज भी कहा जाता है कि पैसा भूपेश बघेल की तरफ से आता है। rahul gandhi और सोनिया की लाचारी है कि वो अपने टी एस सिंह देव को साइड कर दिए। दूर से भले ही कांग्रेस पर आपको गांधी परिवार का एक छत्र राज्य दिखता है, लेकिन कई जगह आपको उनकी लाचारी दिखेगी। छत्तीसगढ़ में टी एस सिंह देव को साइड किया गया, वो लगातार मुखर हैं। उन्हें उम्मीद थी कि ढाई साल बाद उन्हें सत्ता दे दी जाएगी, क्योंकि यही भरोसा देकर के भूपेश सिंह बघेल को उन्होंने पहली बार चीफ मिनिस्टर बनने दिया था। लेकिन बघेल खूंटा गाड़ चुके हुए हैं। टी एस सिंह देव को लगातार अपमानित करते रहते हैं और ये खेल निरंतर उनका जारी रहता है। टी एस सिंह देव कई बार अक्सर अपने बयानों से यह एहसास कराते हैं कि वो नाखुश हैं। अब छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है और बाकी सिर्फ राजस्थान में। कहा जाता है छत्तीसगढ़ में थोड़ी स्थिति मजबूत है कांग्रेस की, लेकिन टी एस सिंह देव जब जमीन खींच लेंगे ठीक उसी ढंग से जैसे मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया ने खींच लिया, तो छत्तीसगढ़ का परिणाम क्या होगा। मध्य प्रदेश में कमलनाथ की सरकार थी, कांग्रेस वहां जीत करके आई थी पिछले बार, लेकिन सरकार चली गई। कांग्रेस को उम्मीद है कि मध्य प्रदेश में वो दोबारा लौटेगी, क्योंकि बहुत कम के फासले से bjp ने उसे धक्का मार करके विधानसभा से बाहर कर दिया है। इसीलिए कांग्रेस को उम्मीद उस राज्य से भी है। लेकिन जब से ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पार्टी छोड़ी है तब से कई बार ये चीजें अब सामने आ रही है कि इस पार्टी का होगा क्या। अब इस चुनाव परिणाम के बाद पहली बार विधानसभा का चुनाव होना है जो bjp में कांग्रेस के कई नेता शामिल हो गए थे। अब इस पूरे खेल को जरा समझिएगा कि फिर छत्तीसगढ़ के बाद मध्य प्रदेश का परिणाम भी 2023 के आखिर तक आ जाएगा, मतलब लोकसभा चुनाव से पहले। फिर तीसरा राज्य राजस्थान है, जिस राज्य में कांग्रेस की सरकार है, लेकिन उस राजस्थान में लगातार निरंतर राज्य के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अपने सहयोगी सचिन पायलट को अपमानित करते रहते हैं, जो सचिन पायलट मुख्यमंत्री की रेस में आगे थे। दरअसल छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के तर्ज पर कांग्रेस का चीफ मिनिस्टर सचिन पायलट को होना था। जिन तीन राज्यों में कांग्रेस की जीत हुई, जो मुख्यमंत्री का दावेदार था, उन तीनों में से किसी को भी मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया था, जबकि तीनों गांधी नेहरू परिवार के पहली पसंद के थे, मतलब विशेष रूप से rahul gandhi और प्रियंका वाड्रा के पसंद के थे। चाहे वो राजस्थान में सचिन पायलट हों, मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया हों या छत्तीसगढ़ में टी एस सिंहदेव। इन तीनों राज्यों में कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव 2018 में जीता था, 2019 के लोकसभा से पहले। अब फिर 2024 के लोकसभा से पहले इन राज्यों के चुनाव परिणाम आने हैं। और राजस्थान की यदि बात कर रहे हैं तो राजस्थान में सचिन पायलट को अब अशोक गहलोत ने कोरोना बता दिया है। तो सचिन पायलट ने कह दिया है कि इज्जत पाने के लिए इज्जत देना पड़ता है। वयोवृद्ध अशोक गहलोत को सचिन पायलट ने एक तरह से धमकी दी है कि औकात में रहो। अब ये औकात तो सचिन पायलट लगातार बता रहे हैं, लेकिन संयम यदि रखने की बात है तो सचिन पायलट ही खेल रहे हैं। अशोक गहलोत लगातार हमलावर रुख अख्तियार करते रहे हैं। अशोक गहलोत ने किसी मंच से कभी सचिन पायलट का सम्मान नहीं होने दिया, उन्हें नाबालिग तक कहा। उस सचिन पायलट को जो विधानसभा चुनाव के समय में प्रदेश के अध्यक्ष थे, और अशोक गहलोत पर आरोप लगा था कि जब लोकसभा चुनाव हुआ, विधानसभा चुनाव के कुछ ही दिनों बाद, तो कांग्रेस राजस्थान में एक भी सीट नहीं जीत पाई। राजस्थान के मुख्यमंत्री खुद अपने बेटे को चुनाव नहीं जितवा पाए। ये बड़ा तमाचा था अशोक गहलोत पर। इसके बावजूद अशोक गहलोत ने पार्टी अध्यक्ष, पार्टी को इस्तीफा नहीं दिया, जबकि rahul gandhi लगातार दबाव दे रहे थे कि अशोक गहलोत और कमलनाथ दोनों को इस्तीफा देना पड़ेगा। दोनों में से किसी ने इस्तीफा नहीं दिया। कमलनाथ की सत्ता गई, अशोक गहलोत कायम रहे अपने आप को जादूगर समझने की जिद में। लेकिन लगातार सचिन पायलट को लॉलीपॉप दिखाया गया, लेकिन वो लॉलीपॉप दिया नहीं गया। इन तीनों राज्यों में कांग्रेस की सरकार थी, मध्य प्रदेश में जा चुकी है। 2023 में विधानसभा चुनाव में टी एस सिंहदेव और सचिन पायलट पासा पलट देंगे और यदि नहीं पलटेंगे तो सामने वाला पलट देंगे। मतलब छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल, मध्य प्रदेश में कमलनाथ और राजस्थान में अशोक गहलोत। कहने का मतलब यह कि इन तीनों बड़े राज्य में, विशाल जनसंख्या, विशाल क्षेत्रफल वाले राज्य में कांग्रेस की दुर्गति 2023 में तय हो जाएगी। इन राज्यों से राहुल की BharatJodoyatra निकली है ढोल नगाड़ों के साथ। इन राज्यों में नाराजगी के साथ पहले उत्तर से पहले दक्षिण की तरफ चलें तो उस केरल में जहां से इस भारत जोड़ो अभियान की शुरुआत हुई, उस राज्य के सबसे लोकप्रिय नेता हैं शशि थरूर। वो शशि थरूर लगातार खारिज किए जा रहे हैं। अध्यक्ष का चुनाव क्या लड़ लिया, उन्होंने गांधी परिवार से बैर मोल ले लिया। मल्लिकार्जुन खड़गे लगातार उन्हें अपमानित कर रहे हैं और कांग्रेस की किसी भी सम्माननीय टीम में उनका नाम नहीं है। इतने बड़े नेता होने के बावजूद शशि थरूर बाहर हैं। शशि थरूर बाहर हैं, अपमानित महसूस कर रहे हैं। वो मेंबर पार्लियामेंट है, जिस कांग्रेस में सांसदों की संख्या उंगलियों पे गिनने लायक है, उस कांग्रेस में वो मेंबर पार्लियामेंट हैं। दक्षिण में वो एक नई उम्मीद देख रहे हैं और एनसीपी उनमें उम्मीद, मतलब ये उम्मीद की जा रही है कि शशि थरूर कांग्रेस छोड़ देंगे। तो उस राज्य में जहां वायनाड है, जहां से राहुल जीत करके आए हैं और जिस राज्य में कांग्रेस सबसे बड़ी ताकत एहसास कराना चाह रही है, राहुल रिफॉर्म की जो एक योजना है वो केरल के माध्यम से कांग्रेस इसलिए बताना चाह रही है कि rahul gandhi चूंकि केरल गए, वहां से वायनाड से चुनाव लड़ा, तो राहुल के कारण वहां कांग्रेस मजबूत हो गई। लेकिन शशि थरूर उसी की हवा निकाल देना चाहते हैं। जिस चुनाव में शशि थरूर को एक हज़ार बहत्तर वोट मिले और उनके सामने खड़गे को सात हज़ार आठ सौ संतानवे, मतलब लगभग आठ हज़ार, लेकिन चार सौ वोट अमान्य घोषित हो गए। उसमें से ज़्यादातर वोट के बारे में कहा जाता है कि महिलाओं के वोट थे, जिसने या तो उस पर लिपस्टिक लगा दिया, लव का चिन्ह बना दिया, या फिर rahul gandhi लिख दिया, दोनों में से किसी को, दोनों को खारिज कर दिया। मतलब जो संख्या शशि थरूर को मिली एक हज़ार बहत्तर, वो गांधी परिवार को चुनौती थी कि गांधी परिवार ने खड़गे को खड़ा किया, लेकिन सामने थरूर इतने ताकतवर हो गए।
इसका मतलब है कि केरल में भी कांग्रेस की जमीन हिल जानी है 2023 में ही। इन तीनों राज्यों के परिणाम केरल को प्रभावित करेगा 2024 के लिए। दूसरी तरफ पंजाब आइए, उस पंजाब में हाल तक कांग्रेस की सरकार थी। कैप्टन अमरिंदर bjp के हाथ थाम गए और सुनील जाखड़ भी। लेकिन अब उसके बाद सबसे बड़ा झटका मनप्रीत बादल से हुआ है। मनप्रीत बादल लगातार लंबे समय से पंजाब के वित्त मंत्री रहे, चाहे वो कांग्रेस का काल हो या फिर अकालियों का काल। वो मनप्रीत बादल बादल परिवार से हैं और कहा जा रहा है कि अकाली दल के साथ जब तक bjp थी तब तक पंजाब के हिंदू नाराज थे। अब मनप्रीत बादल साथ आ गए हैं, अकालियों का साथ छूट गया है। ऐसे में कांग्रेस की नींव हिल गई है सुनील जाखड़ और कैप्टन अमरिंदर से। तो तय सी बात है कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के चुनाव परिणाम के बाद पंजाब में इसका असर 2024 में साफ दिखाई देगा। फिर समझिए, इन चार राज्यों के बाद जो पांचवां राज्य जो प्रभावित करने वाला है वो है महाराष्ट्र, जहां कांग्रेस का एक छत्र राज्य रहा। वहां महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री अशोक चौहान लगातार नाराज चल रहे हैं, लेकिन अशोक चौहान के पास न एनसीपी जाने का रास्ता है न शिवसेना में, फिर वो कहां जाएंगे? अशोक चौहान की नाराजगी इस बात की है कि जब राज्यसभा भेजने की बारी महाराष्ट्र कोटे से आई तो परिवार ने उसके बदले में एक शायर को भेज दिया और वो प्रतापगढ़ी महाराष्ट्र से राज्यसभा चला गया। ये अपमान का घूंट अशोक चौहान पी करके रह गए हैं। अब उस अशोक चौहान का क्या होगा ये समझना मुश्किल है। तो अशोक चौहान क्या bjp में शामिल हो जाएंगे? अब सोचिए, जिस महाराष्ट्र में कांग्रेस ये हालात रही है उससे यदि अशोक चौहान पूर्व मुख्यमंत्री ही अलग हो जाएंगे तो फिर महाराष्ट्र में कांग्रेस का क्या होगा। तो राहुल रिफॉर्म योजना जो भारत जोड़ो से भारत जोड़ने के लिए निकली, उसने कश्मीर में यह भी बता दिया कि वो किसके साथ हैं। तो परिणाम 2023 में 9 राज्यों के आने हैं, पूर्वोत्तर के भी 4 राज्य इसमें शामिल हैं। तब स्थिति स्पष्ट हो जानी है कि जिन कांग्रेस के प्रभावित क्षेत्रों में, जहां कांग्रेस की सरकार 2 राज्यों में है, एक और राज्य में थी, 2 राज्य में और थी, उन सब राज्यों में कांग्रेस की जमीन हिलनी तय है।
तो फिर इस BharatJodoyatra में कांग्रेस मजबूत होकर जुड़ रही है या खत्म होना, इसका परिणाम आएगा। इसलिए क्योंकि जिन राज्यों से राहुल की यात्रा गुजरी है उन्हीं राज्यों में कांग्रेस यदि खत्म हो जाएगी तो फिर राहुल रिफॉर्म परियोजना का क्या होगा। इसीलिए कह रहा हूं कि 2023 के विधानसभाओं के परिणाम में ही 2024 का रिजल्ट छुपा हुआ है। कांग्रेस इस जुड़े हुए भारत को तोड़ने के कुछ भी षड्यंत्र कर ले, देश की जनता अब पूरा समझ चुकी है, मिजाज बदल चुका है, जमीन पर क्या हो रहा है। कांग्रेस उन वामपंथी शहरी नक्सलियों की समझ से इस देश को समझना चाह रही है। rahul gandhi को जमीन पर घुमाया गया, लेकिन जमीन खींच ली गई है। इंतजार कीजिए 2023 के आखिरी क्षणों का, 2024 का रिजल्ट उसी में छुपा हुआ है। ये वीडियो विश्लेषण कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।